हाय एवरीवन, samvidhan ke srot मतलब हमारा samvidhan कहाँ कहाँ से लिया गया है, इसका हम revision करेंगे। प्रस्तावना, मौलिक अधिकार, राष्ट्रपति पर महाभियोग, न्यायिक पुनरावलोकन, न्यायपालिका की स्वतंत्रता। प्रस्तावना, मौलिक अधिकार, राष्ट्रपति पर महाभियोग, न्यायिक पुनरावलोकन, न्यायपालिका की स्वतंत्रता अमेरिका से लिया गया है, जिसमें प्रस्तावना, मौलिक अधिकार, राष्ट्रपति पर महाभियोग बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यह कई बार एग्जाम में पूछा गया है, प्रस्तावना, मौलिक अधिकार कहाँ से लिया गया है। संसदीय प्रणाली, एकल नागरिकता, राष्ट्रपति का पद, विधि निर्माण के प्रावधान मतलब कानून कैसे बनाया जाता है उसका प्रावधान ब्रिटेन से लिया गया है। ब्रिटेन से संसदीय प्रणाली, एकल नागरिकता मतलब हमारी नागरिकता एक ही हो सकती है, हम अगर दूसरी नागरिकता लेते हैं तो पहली नागरिकता खत्म हो जाएगी। राष्ट्रपति का पद, विधि निर्माण के प्रावधान ब्रिटेन से लिया गया है। नीति निर्देशक तत्व मतलब DPSP, directive principle of state policy, जिसको शॉर्ट में डीपीएसपी बोला जाता है। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। राज्यों के नीति निर्देशक सिद्धांत कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड। राष्ट्रपति निर्वाचन की विधि, राष्ट्रपति जो पुरस्कार और सम्मान देते हैं, 26 जनवरी को राष्ट्रपति के द्वारा जो पुरस्कार दिया जाता है, जैसे भारत रत्न, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, पद्मश्री, ये सब जो दिया जाता है। सभा में 12 सदस्यों की नियुक्ति मतलब राष्ट्रपति के द्वारा राज्यसभा में जो 12 सदस्यों की नियुक्ति की जाती है, यह सब आयरलैंड से लिया गया है, जिसमें सबसे इम्पोर्टेंट नीति डीपीएसपी है, नीति निर्देशक सिद्धांत और राष्ट्रपति निर्वाचन की विधि। एग्जाम में पूछा गया है, यह दोनों कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड से। ऑस्ट्रेलिया से समवर्ती सूची, केंद्र एवं राज्य के बीच संबंध और व्यापार के नियम। सम-, समवर्ती सूची, केंद्र एवं राज्य के बीच संबंध, व्यापार को ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। रूस से मौलिक कर्तव्य को लिया गया है, जिसे बाद में संविधान में ऐड किया गया था। जर्मनी से आपातकाल मतलब इमरजेंसी लिया गया है। साउथ अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका से संविधान संशोधन मतलब जो भी अमेंडमेंट हुए हैं संविधान में, दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। फ्रांस से स्वतंत्रता, समानता, बंधुता और गणराज्य शब्द लिया गया है। कनाडा से संघात्मक शक्ति मतलब संघीय शासन प्रणाली और राज्यपाल का पद अवशिष्ट सूची या कनाडा से लिया गया है। एक बार हम इसको फिर से रिवाइज करेंगे। अमेरिका से प्रस्तावना, मौलिक अधिकार, राष्ट्रपति पर महाभियोग, न्यायिक पुनरावलोकन, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, जिसमें प्रस्तावना, मौलिक अधिकार, राष्ट्रपति पर महाभियोग यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछा गया है।
संसदीय प्रणाली, एकल नागरिकता, राष्ट्रपति का पद, विधि निर्माण के प्रावधान ब्रिटेन से लिया गया है, जिसमें एकल नागरिकता और राष्ट्रपति का पद या एग्जाम में पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नीति निर्देशक सिद्धांत या डीपीएसपी, राष्ट्रपति निर्वाचन की विधि, राष्ट्रपति के द्वारा दिया जाने वाला पुरस्कार सम्मान और राज्यसभा में सदस्यों की नियुक्ति यह आयरलैंड से लिया गया है, जिसमें डीपीएसपी इम्पॉर्टेंट है और राष्ट्रपति का निर्वाचन। समवर्ती सूची, केंद्र एवं राज्य के बीच संबंध, व्यापार के नियम ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है, रूस से मौलिक कर्तव्य, जर्मनी से इमरजेंसी मतलब आपातकाल लिया गया है, दक्षिण अफ्रीका से संविधान संशोधन लिया गया है, फ्रांस स्वतंत्रता, समानता, बंधुता, गणराज्य शब्द लिया गया है, कनाडा से संघात्मक शक्ति, राज्यपाल का पद और अवशिष्ट सूची लिया गया है, कनाडा से ही हमारा जीएसटी भी लिया गया है। भाग एक, भाग एक में संघ एवं उसके राज्य क्षेत्र के बारे में बताया गया है और भाग एक में चार आर्टिकल हैं, आर्टिकल वन से आर्टिकल फोर तक। आर्टिकल वन में यहाँ बताया गया है भारत राज्यों का संघ है, भारत राज्यों का यूनियन है और इसे पहली अनुसूची में रखा गया है और इसमें तीन प्रकार के क्षेत्र हैं, जिसमें पहला स्टेट जो कि वर्तमान में ट्वेंटी एट है, यूटी मतलब केंद्र शासित प्रदेश अभी आठ है और अर्जित क्षेत्र मतलब बाहर से मिलाया गया क्षेत्र अभी वह जीरो है। आर्टिकल टू में यह बताया गया है भारत किसी विदेशी क्षेत्र को या बाह्य क्षेत्र को भारत में मिला सकता है। इसका एग्जाम्पल सिक्किम है। सिक्किम पैंतीसवां संशोधन उन्नीस सौ चौहत्तर के द्वारा भारत का सहराज्य बना, मतलब यह कम्प्लीटली भारत में नहीं मिला था, लेकिन छत्तीसवां संशोधन उन्नीस सौ के द्वारा सिक्किम भारत का बाईसवां राज्य बना। आर्टिकल तीन में यह बताया गया है कि वह भी वर्तमान में क्षेत्र है या राज्य है उसकी सीमा और नाम में परिवर्तन हो सकता है। जैसे कि एक नवंबर 2000 को मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग हुआ, नौ नवंबर 2000 को यूपी से उत्तराखंड अलग हुआ, पंद्रह नवंबर 2000 को बिहार से झारखंड अलग हुआ। आर्टिकल फोर में यह बताया गया है आर्टिकल दो और तीन के लिए कानून संसद बना सकती है और इसमें संशोधन के लिए साधारण बहुमत से ही राष्ट्रपति बाध्य हो जाते हैं साइन करने के लिए, मतलब इसमें संशोधन साधारण बहुमत से हो सकता है। एक बार हम इसका फिर से रिवीजन करेंगे। भाग एक, भाग एक में चार आर्टिकल हैं, article one two three four. Article one में यह बताया गया है भारत राज्यों का संघ है और इसे पहली अनुसूची में रखा गया है। आर्टिकल दो में यह बताया गया है भारत किसी भी विदेशी क्षेत्र या बाह्य क्षेत्र को भारत में मिला सकता है, जैसे कि सिक्किम को पैंतीसवां संशोधन उन्नीस सौ उन्नीस सौ चौहत्तर के द्वारा सिक्किम सहराज्य बना, लेकिन छत्तीसवां संशोधन उन्नीस सौ पचहत्तर के द्वारा सिक्किम बाईस भारत का बाईसवां राज्य बना।
आर्टिकल तीन में बताया गया जो वर्तमान क्षेत्र या राज्य हैं उनकी सीमा में या उनके नाम में परिवर्तन कर सकते हैं। जैसे कि मध्य एक नवंबर 2000 को मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग हुआ, नौ नवंबर 2000 को यूपी से उत्तराखंड अलग हुआ, पंद्रह नवंबर 2000 को बिहार से झारखंड अलग हुआ। आर्टिकल फोर में यह बताया गया है, आर्टिकल दो और तीन के लिए कानून संसद बनाएगी और इसमें संशोधन साधारण बहुमत के द्वारा भी हो सकता है।